है तो अतीश पांदे जी हरीट जी और जैकी जी आज हमारी online classes भी आज साथ सीतल जी सीतल खुमार जी है जोंकि एज डैमो नोने जॉइन किया है वो ग्लास देना चाहते हैं तो डैमो के तौर प्याज आज आए हैं और आज की हमारी क्लास में हम आपके साथ डिसकुस करने जा रहे हैं तो मैंने सब्सक्राइब कर दिया था था हमने के इसाफ से मेरे अपने इसाफ से देखिए कि फॉर्मूला चुट तो नहीं गया जो आपको सीखना था उसके एक लिस्ट मनाने की आप लोगों ने किसी नहीं देजा मुझे प्लीज आप लोगों इसके लिस्ट करें जो फॉर्मूले को रीवीट करते हैं उसके बाद आज जुमाप्रेपास कराने जा रहे हैं तो वह डिफाइड नींट का सिस्टंग जो है जिसको आपनों फॉर्मूलास सिंपलाईएशन करते हैं एह हम आपके साथ डिस्ट कर जा आप जाए किजिए वीडियो नहीं कल वाली नहीं आई वीडियो अभी अप्लोर्डिंग लगा है आज आएगा तो तो अब बात करते हैं यहां पर कि जैसे की मैं बताया आपको कि हाम classy अमक्य विघे कर रहा हैं सबसरत में इसकी है तो कि अबुर्ण करताय सबस्क्राइब बेखें खेए हैं सब्सक्राइब लेकिन अगर मैं डिफाइन नेम पे गया इसका नाम मैं डीडी रख दिया और एक्सेल इसको डीडी के नाम ते जाना है मतलब कहीं भी मैंसे इसको अप्लाई करना हो तो मैं जब साम और यहां डीडी रखके ओके कर दूना हूँ मैं इस सीत में ननगे करना मैं अब इसको बय्मिपड को कैशी सबसे पहले हैं इसकी का किसे पीस तरीकि कर सकते हैं सट्रैकर Yaak हमने निर्सेटिव के एक बहुत बरीव बारीव अपलाई कि लिए अगर जी आगार निटीव काले के लिए बहुत बार फॉर्मुला अप्लाई कि अगर जी रोटी है तो 500 हो तो फटी वन तो तो वन ताउजन ओ एक्ती वन तो हंडेड हो तो तूजन ओ और गेतर थैन हंडेड हो तो फाइड थाजन ठीक है तो इसके लिए हमने एक्सल पे यहां पे नेस्टे रिफ का कमला अपलाए किया दर कि इफ हम इसको सिलेक्ट किया अगरे में और एक्टेड थैन दर इक्कल डू एक्टेड है तो फाइव अंगें इसको सिलेक्ट किया अगर अगऩा थे लेस देन इक्कल्ट Lavum कि एी है तो 1000 कि RIA अगें हमने आप एक्स लिए उसको सिलेक्ट किया और बोला कि अगर लेस दन इकोल टू एंडेड है तो तू थाउजन अगर आई फाइट पाइट है ठीक है यह हमने फॉर्मॉला अप्लाइब तो अभी फॉर्मॉला वर्क करना है सही है सबसे आप समझ भी गए लेकिन क्या है कि इस फॉर्मॉले को हम और आप लोग लेकिन उन लोगों को एक्सल ज्यादा नहीं आता और उनको फॉर्मॉला लगाने का अगर देखके भी लगाएंगे तो प्रिप्लों कहने कर देंगे क्या सिदर जी सही बोलना हो आपको मैं कि इसको सिंप्ला है कि इसका सॉलूशन क्या है कि मैं इस फॉर्मॉले को कॉपी करने के बाद हम इस पर करसा रखेंगे और हम चल जाएंगे फॉर्मॉला में गुबार के डिफाइन यहां पर आप अपने हिसाब से नाम देदें आएंसी देदिया और यहां जहां पर रेफ्रेंस था सीट का वहां पर उस फॉर्मॉले को पेस्ट करें अब मुझे कहीं भी अप्लाई कर है तरहां यहां पर आइंसी लगाऊंगा और इंटी अब आएंसी तो कोई भी लगा सकता है मतलग जो फॉर्मॉले था उस फॉर्मॉले को मैंने नेम मेनेजर के अंदर में यहां पर गदिफिट का हुआ हुआ कि अब थार्ड पार्ट कोई भी अप्लाई करेंगा इसको इजली अप्लाई जाए यह तो हरी जी जैकी जी एंसी तर्जी यह बाकी लोग भी है उनसे पुछना चाहूंगा कि ए टॉपिक आपको समझ में आया इस इस इसके अंदर इससे बेनिफिट का होता है अब बात करत सकते हैं किया कुछ दूगर कर सकते हैं कि क्या रिए कर सकते हैं कलेशन जैसे रहें पास यहां यहां पे ग्रोथ का को मैंनें कि यहां पे कॉफ क्वार्ट का वबाटा की कि अब क्या है कि ग्रोथ का कोई फॉर्मूला नहीं है कि इसकी कल्कुलेशन कर लेते हैं कि लेटेंस्ट माइनस ओल्डेस्ट डिवाइड वाइड ओल्डेस्ट पर सिंटेग आयता है लेकिन इसको बोड़ मास नहीं होता है इसकी प्रैकेट लगाए कि अधिक है तो यह हमने ग्रोथ आता है तो मैं चाहता हूं कि या ग्रोथ नाम का फॉर्मूला हमेशा रहे ठीक है यह एक्षल का पार हो जाए कि मुझे हर बार इस तक आप एक छोटी क्लिक्लेशन है तो आपको बड़ी-बड़ी क्लिक्वेशन यूज करना पड़े तो वहां पर आप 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 यूज कर लेगे लेकिन तो को यह और यूज नहीं कर बाएंगे या पिडिश करना पड़ता सब्सक्राइब तो आप ऐसे कल्कुलेशन को भी कि फॉर्मुला में डाल देते हैं ध्यान रखिएगा कि दहां से जहां पर आपको रिजल्स चाहिए वहीं पर फॉर्मुला को पेंश करेंगे अगर माले से मैंने यहां पर करसर रखे और डिफाइन ने में जा कि हां फॉर्मुला बेस किया दिकत क्या पता आपको तब क्या हुआ कि फिर वह तीन गया पर कि आपको हमेशा यह पहला क्वाटर वन दूपाटर तुरू एक ब्लोर ब्लाइंग और यहां पर देना पर इस कर देते हैं अब मैं इसको डिलीट करके यहां पर इक ओल जी आर लगा होगा इंटर वारोगा तुमेटिक प्रसंति हैं चोटी कल्कुलेशन है अब जैने कोई बड़ी कल्कुलेशन अजमाते हैं बड़ी कल्कुलेशन मेंस मुझे इम आर्पी निकालना है कि मालगे किसी प्रड़क्त का कोस्ट जहें 50 है मुझे इसकी इम आर्पी जाहिए तो इम आर्पी क्ल्कुलेशन क्या है क्ल्कुलेशन यह है कि फाइव पर्चंट जाहिए पाइव पर्चंट है च्छी प्रड़क्त करेड़ का लिए उस फाइल के अंदर जिस फाइल करहा है उस फाइल में आया है किसी भी सीट पे गरतके है सब्सक्राइब आप डिलीट करके सिट बीटू रखें कि रखेंग कि रखेंग कि दियों माइनस कि आइसा नहीं होता है पता नहीं क्यों हो रहा है सीटर फेरेंस से इस प्रॉलम नहीं होती है आप उसको टाइब करके देखें आइसी प्रॉलम नहीं होती है कि आई करां को आगया कि अशीट ने प्रॉलम यहां पर रहा है इतना नहीं एक चीज और है कि हम से इसको नहीं है कि आप एक और एक्जाम्पल समझा रहा हूं इस लिए कि इसके कई सारी इस्तमाल है सिवे ही इसके कंवागर यूज कर सके हैं और दूसरा कि हम कलकुलेशन को शिंप्लाइब करने के इस्तमान करते हैं जी यहां पर कि अब इसारे कलगूलेशन हैं अगर मुझे इसारे कल कुल डिंचल में करना तो याद होगा जैकी जी इसके लिए हमने पांच यो आ फॉम्ला लिखना पड़ा से यह कंद से पटास का पांच परसेंट बाउड़ परसेंट ज़े डिस्ट्रिबीशन कॉस्ट होगा पर आप सामने में और यहां पर से लिखना परेगा और यहां पर से लिखना पड़ेगा पहले और यहां पी को यहां से अधाना पर्ता है है और मुझे और यहां पर मुझे 15 परसेंट करना परेगा और फिर यहां पर हमें है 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 इसको यहां लगोंगा इस इसको स्वेल को प्राइट में करता हूं और यहां पर इसको करना पड़ेगा काफी ज्यादा लंबा पॉर्मला हो जाएगा और कल्कुलेशन में भी हमें काफी ज्यादा प्राइट करेंगा इसको फॉर्मुला में पॉर्मुला में पॉर्मुला को लूगा फॉर्मुला को लूगा और यहां इसकी जो यह है जी तरी जाकर इसको करने में कि जहांजार डी चाटी किने वहां वहाइज को के सब्सक्राइगा इसकी जी इसकी जोगे जिए यहां पर फॉर्मुला मारा लास्ट कि इट्वेल के जवाद पर इट्विल का कॉमला में डाल दिया देख लंबा हो जाना है अब इससे लिपाउ इसकर तौरुडा कॉमला लंबा यहां पर जाए कि अब ने कुछ गलती किया है हमने बोर्ड मार्श देथा और इस ने किया तो ब्राइकट का इस ध्यान रिखेगा जब भी आप इस तरह की काल्गुलेशन करें तब आएक तो कि अब देखिए कि कितना ब्राव फार्मुला बन गया है क्या कुलिट जी कि देखिए कितना ब्राव फार्मुला बन गया अब देखिए बान- द बनाने न्हांनल क्लकुलेश्न की बमाुश्र से बना मैं अब बात करने कि कि अगर हम किसे करें तो किसको स्क्तिके करें स्या करें चलिंद चलिए इस सिंक्तिका इनamba और हमने यहां पे लिखा कि 50 पुलास 50 का पांच पट से और यहां दखेगा डॉलर जो है ना डॉलर साथ इसको हटा जाए तो क्या हो जाएगा कि एक सेलेक्टेट सेल का ही यह बन जाएगा तो हमने इसका नाम इसका नाम मैं इसका नाम मैं बाता हूं अब इसका निकल लिए पावर पाइंट निकल लिए फिर में आपर करते हैं करते हैं इसका फिर दिस्टिबिशन कास्ट के लिए मैं यहां पर करता हूं कि दी सी प्लास डी सी देट लिए वाइए वाइए इसी कर दिये चलिए उसके बाद इसमें यह हो गया और हमारा नेक्स्ट आता है के मार्पी के मार्पी मैं यहां दें लगाँ एच्छी एच्छी प्लास एच्छी मल्टिप्लाई वाइए इन परसेंट 20 परसेंट 20 परसेंट आपने इसको क्लोज करता हूं इक्वल टू इवाइए ठीक है कितना सिंपल हो गया और इसकी देखिये एच्छी को दिखा हो गया तो सर गुन जाएगा उसा बात इस फॉमुले में अगर तो चेंज करना हुआ माली जी की कल्किरेटर पता चला कि फाइब परसेंट के जगह पे यह सेबन परसेंट रोचुका है तो आपको इसमें सेंट चेंज करने में काफ़े पिक्का दोगर तो इसमें क्या है इसके लिए क्या आप आप सीधे जाएंगे और आपका जो यह था सेंट इसमेंट हुआ तिक है अब बोले सीधान जी क्या बोले ते आसा है जो पर लगेगा है नहीं वह लग रहा है इतना वह लबा लभा याद रखना बहुत मुश्किल है मैं याद क्या रखना है हमने कुस्थ थोरा किया हमने क्या किया किया क appelle क्लिकुलेशन लिएём के असुछ क्लिकुलेशन कर लिया अगर मैं अग्ग्छा इतना न्गा लगा का तो मैं भी लगा पाँ गा में नहीं कहां कि आप फॉंमले को तोड दिया ज़े वे यह अच्छी सीज है इस पहले आप फॉंमले को तोड़ डे और उसकी रिजल्ट को वेरिफाई करें सिरे आपने को जोड़ दे तो ब्रेकप यह फॉर्मा रहा है। जब हो जाए तो उसको वहां में आपको सब्सक्राइब करेंगे तो आपको सब्सक्राइब तो हम आपने बताते हैं कि इस फॉर्मॉला सिंप्लाइशन का एक और यूज है कि हम यहां अब दूसरा क्या है दूसरा हम इसका फ्रीजिंग से बचने के लिए इस्तमाल करते हैं कि माले जिने कि मिरा यहां पर टैक्स है अब यहां पर जैसे 5 परसेंट है तो मुझे इसका निकालने के लिए हमेशा इसको करना पड़ता है और नीचे करने के बाद करने के लिए मैं इसको फ्रीज करना पड़ता है तब नीचे के तरफ आता है और कई सब्सक्राइब करना पड़ता है तो हम क्या कर रहे हैं कि हम सिंपल साहा इसको डिफाइंड में जाते हैं के नाम देते हैं और इसको कर देते हैं अब मैं यहां पर सिंपल इसको सेलेक करेंगा और मल्टिप्लाइवाइब टैक्स और ड्रैक का निग्रेटर में पूई फिंजिंग की जदरोत नहीं है तो कई सब्सक्राइब एक रिफ्रेंज को लेना है उसको हमेशा फ्रीज विरीज करते रहना है तो आप इस तरह के चीज़ें इस्तमाल कर सकते हैं ठीक है अब इसके बारे में इसका और क्या बेनिफिट है इसके लिए एक सिंपल सा फाइल दिखना पड़ेगा राइट क्लिक कीजिए अपने किसी सीट में पे और इंसर्ट पे जाएगा इंसर्ट में यहां स्पेर्शिट स्लूशन मिलेगा इस स्पेर्शिट स्लूशन इस स्पेर्शिट स्लूशन में यहां पे लोन अत्राइशन का एक टैंपलेट है उसको आप ओके किजिए और उसको डाउनलोड किए कि एक लोन कैलकुलेटर है कि मालेजिए मैं 50 थाउजन का लोन लेता हूं इसका इंट्रेस्ट इन सेवन परसेंट है जो कि तीन सालों के लिए है और महिए मंजली ise मैं है आज लोन स्टार्ट हो बी которыхaci मैंने यहाँ पे कि किस भेत को इक भी नing स्ट कितना है और कितना यहां अ मैं चैना रहा यहिए है है और कामरिटिमेंतरस्त क्या है नहीं कितना इंट्रिस भिया हुआ है यह मैं इतनी है सब दिख रहे हैं अब इसके अंतरी किलिक नहीं कर इस पे आप ही किलिक किजिए और इसमें रिवी में जाके इसको आप एक कर सकते हैं अन्पोटेक्शिए अब देखिए इसका फॉर्मुला क्या है इसमें किसी रिफ्रेंस का जिकर तो नहीं है न क्यों कि आप इसकी फॉर्मुला में जाएंगे तो देखेंगे कि इसमें हर एक जितने इसको रिफ्रेंसिज है पुस्स रिफ्रेंसिज के लिए इसने एक रखा है नहीं डिफाइन का रखा है इसने को पेर देट नहीं को पेर नमबर देट प्रिंस्पाल पीर या ठीक है नोन यह नोन स्टार्ट अश्या क्योंकि ताकि उसको ड्रैगिंग में दिक्कत ना हो और उसको हर जगा पर इसका रिफ्रेंस चेंज करने की ज़रूरत में आप्र नोन एमांट यहां के जगा उपर यहां चला आता है तो अधितर यह फ्रांबला है हर फ्रांबले मुझे उसका चेंज करना है लगी तर नेम मेंजर लेते हैं और बस एक बार नेम डिफाइन को चेंज करेंगी और अपने आप बाग की तरह फ्रांबला चेंज करेंगे और जैसा मैंने आपको एक्जाम्पल को स्टरी करें और अपने खुद की एक्जाम्पल बनाने का दोसिस करें ठीक है तो बस आपको फाइल मेल कर देता हूं मैं सेब कर दिया है तर वो उस दिन वाली फाइल का जो आपने कोश्चन दिया दा ना के वो डेट में से मंथ का समिफ कैसे लगाना है वो नहीं हो पाई थी मैं और दो दिन क्लास नहीं ले पाया तो उसको बता देंगे एकपर प्लीज कर देट में से मंथ का जो डेट का था एक कॉलम में एक कॉलम में डेट थी जिसमें समिफ लगाना था हमें मंथ वाइस अब सामिफ का वीडियो देखिए ना उसमें पड़ा जाएगा सामिफ से ही होगा सामिफ से ही होगा तो मिलता है कर देंग टाइम ओके बाई गुटनाइट बाई